बात चाहे फैशन की हो या फिर मेकअप स्टाइल में नए ट्रेंड की, लुधियाना की ladies skin care, hair care, makeup या फिर हेयर कलर को लेकर बहुत अप टू डेट रहती हैं। यह कहना था दिल्ली की celebrity makeup artist Aashmeen Munjal का, जो आज लुधियाना पहुँची। इस दौरान Aashmeen Munjal ने कहा कि अगर वह Punjab की बात करें तो लुधियाना मेकअप को लेकर टॉप पर है। इस दौरान उन्होंने फैशन,मेकअप स्टाइल में ट्रेंड को लेकर टाइम्स पंजाब से खास बातचीत की और उन्होंने यह भी बताया कि मेकअप स्टाइल में नए ट्रेंड्स को लेकर मार्केट में अब काफी चीजें आ चुकी हैं। टाइम्स पंजाब के शो गोल्डन टॉक्स विद शिप्रा में सारे लुधियानवीज का warm warm welcome. Beauty is power and makeup is something that really enhances that. Yes, we are here in Smart City Ludhiana to introduce you to one of the very renowned makeup artists, Mrs. Aashmeen Munjal. So not wasting time, let's meet her and we'll definitely share some beauty. Uh, she is definitely give us some beauty tips. Hello ma'am, welcome to Times Punjab TV.
Thank you.
How are you ma'am?
I am very good और आप भी बहुत अच्छे लग रहे हैं।
Thank you so much ma'am. First of all ma'am, uh, we want your intro in your words. Please introduce yourself.
So, मेरा नाम Aashmeen Munjal है और मैं कॉस्मेटोलॉजिस्ट हूँ और लोगों को खूबसूरत बना रही हूँ लास्ट ट्वेंटी टू ईयर्स से। uh, अभी हमारे सलोन्स चलते हैं दिल्ली में, गुड़गांव में और उससे पहले हम लोग मुंबई और लंदन में uh, कहते हैं ना अपना बहुत नाम रोशन करके आए हैं। और हमारा शुरू से ही बहुत बहुत मन था बिकॉज मेरे इन लॉज लुधियाना से हैं।
Okay.
Aashmeen Munjal मेरा नाम है, तो मुंजाल्स को कौन नहीं जानता। तो So thanks to my in-laws.
You doesn't need any formal introduction. Everybody knows you.
So anyways, so, uh, they are from Ludhiana. मैं लुधियाना में पहली बार आई हूँ अगर आप सच में पूछें, बिकॉज uh, सब कुछ हमारा जो बेस है दिल्ली के अंदर ही है इस समय।
Okay.
तो मेरे इन लॉज बहुत बड़े होल सेल और डीलर डीलिंग करते हैं ओल्ड दिल्ली के अंदर।
Okay.
तो अभी हम लुधियाना में आए हैं बिकॉज पिछले 22 साल से जो मुझे एक अपनी पहचान बनाने की जो एक कहते हैं ना एक फ्रीडम मिली हुई है और एक बहुत बड़ा सपोर्ट मिला है मुझे मेरे इन लॉज से, मेरे हस्बैंड से, मेरे बच्चों से। तो आज हमने Punjab टेरिटरी के अंदर अपना पहला यूनिट ओपन किया है लुधियाना में। And why Ludhiana? Because Ludhiana is my first love.
Okay.
और कहते हैं ना Punjab का कोहिनूर हीरा है लुधियाना। तो आज लुधियाना में जो हमने अकेडमी खोली है इसके अंदर हम मेकअप की ट्रेनिंग दे रहे हैं, हेयर की ट्रेनिंग दे रहे हैं, स्किन की ट्रेनिंग दे रहे हैं with national certification and international certification. चाहे आपको इंडिया में जॉब करनी है या इंडिया से बाहर आपको जाना है नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे, तो हर तरह के अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर हम अपने स्टूडेंट्स को ट्रेन करते हैं। और इसीलिए आज हम यहाँ पे आए हैं बिकॉज मुझे लगता है कि एक बारहवीं पास होते हुए, हाउसवाइफ होते हुए, अगर मैं ये सब कुछ कर सकती हूँ अपने लिए, अपने परिवार के लिए इतनी इज्जत कमा सकती हूँ, तो हर इंसान कमा सकता है। चाहे वो एक सोलह साल का बच्चा है या साठ साल की लेडी है। Age is not a criteria. अगर आप फिफ्थ पास भी हैं तो even education is not a criteria. अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो even that is not a criteria, because इस इंडस्ट्री के अंदर हर किसी के लिए कुछ ना कुछ है। जैसे कि हमारे यहाँ पर कोर्सेज जो हैं वो इंटरनेशनल लेवल के हाई एंडेड कोर्सेज भी हैं हमारे पास। और साथ में जो बेसिकली आज हमने सिर्फ लुधियाना में लॉन्च किया है, पूरे इंडिया के अंदर और कहीं भी हमारी अकेडमी में ये कोर्स लॉन्च नहीं किया हमने, that is called glorifying the world. ये कोर्स जो है ये तीन महीने का कोर्स है, साठ हज़ार का कोर्स है, जिसमें हम स्टैम्प पेपर पे आपको जॉब गारंटी देते हैं। स्टैम्प पेपर पे इसलिए क्योंकि आपके मन में एक परसेंट भी संशय नहीं रहना चाहिए या डाउट नहीं रहना चाहिए कि तीन महीने बाद, उसके बाद जब मेरी इंटर्नशिप होगी उसके बाद मेरी जॉब कितने परसेंट लगेगी या नहीं लगेगी, because ये कोर्स जो है मनी बैक गारंटी के साथ आता है। इसको करने का सिर्फ एक मकसद था कि हमने खूब पैसा कमाया इस इंडस्ट्री के अंदर, बहुत नाम कमाया है। Now it's time to give back to the society. जहाँ पर भी हमें लगता है कि स्टूडेंट्स को सच में जॉब चाहिए, सच में उन्हें अपने करियर बनाना है, और ग्लैमर इंडस्ट्री, ब्यूटी इंडस्ट्री जो इस समय है, बॉलीवुड इंडस्ट्री है, बहुत बड़ा पोटेंशियल है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, फ्रीलांसिंग की अपॉर्चुनिटीज़ हैं। बच्चों को पता ही नहीं इस इंडस्ट्री में जाने के लिए रास्ता क्या है। रास्ते हम प्रोवाइड कराएंगे, पर मेहनत आपकी होनी चाहिए। मेहनत करेंगे, एक होता है ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो कहते हैं ना स्काई is the horizon, मतलब लिमिट कुछ नहीं है। तो ये जो कोर्स हमने डिज़ाइन किया थ्री मंथ्स का, इसके बाद आपको जॉब गारंटी मिलती है विद मनी बैक, ताकि आप ये ना सोचे कि मेरा, मेरी इनसिक्योरिटी या सिक्योरिटी कितनी है। तो आप मन लगा के सिर्फ सीखें, काम करें और उसके आगे की जर्नी हम आपको गाइड करेंगे।
And ma'am, from how long years you are in this profession?
सी, पिछले 22 सालों से मैं इस इंडस्ट्री के अंदर हूँ। तो 22 सालों से मैं कहते हैं ना, मैं लोगों को खूबसूरत बना रही हूँ इंटरनली एंड एक्सटर्नली। और अब लगता है कि शायद हमारा, हमने खूब अपना कर लिया काम जो हमने करना था। अब ये टाइम है सोसाइटी को रिटर्न करने का, गिव बैक करने का, कंट्रीब्यूट करने का। तो जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वही हमारा नाम आगे बढ़ाएंगे। हमने उनके ऊपर ये दारोमदार अब अपना ले आए हैं। और जितना भी स्टूडेंट्स को हमने पिछले आठ साल में ट्रेन किया है दिल्ली में और एन सी आर्स में, तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इस समय। कुछ लोग बहुत अच्छे अच्छे प्लेटफॉर्म्स के अंदर, जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स है अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, माइंत्रा डॉट कॉम, इन सब में बहुत अच्छा करियर बनाया हुआ है। कुछ ने अपने स्टूडियोज़ खोले हैं, सैलून खोले हैं, कुछ जैसे कि जी के अंदर काम कर रहे हैं, आज तक में काम कर रहे हैं। यहाँ पे चैनल्स में बहुत डिमांड होती है मेकअप आर्टिस्ट की, तो अकॉर्डिंगली अलग अलग एरियाज़ में स्टूडेंट्स काम कर रहे हैं। बॉलीवुड में हमारा जैसे कि पहले था महेश भट्ट कैंप के साथ हमारी जो टीम्स जाती थी अलग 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 कास्टिंग जो डायरेक्टर्स के थ्रू, तो फैंटम में और तो बहुत सारी मूवीज़ के अंदर काम किया है। मैं क्यों नहीं नाम लेना चाहूँगी, because students की जो टीम्स होती हैं वो हमेशा अलग अलग छोटे लेवल पे जो हमारे टीवी टीवी एक्टर्स होते हैं, टीवी सीरियल्स पे बहुत ज़्यादा डिमांड में रहते हैं। पर जैसे जैसे उनका काम एस्टेब्लिश होना शुरू हो जाता है, वो बड़े बड़े डी ग्रेड, फिर सी ग्रेड, फिर बी ग्रेड, ए ग्रेड। जैसे अब कोई मुझसे बोले कि अरे तुमने तो सोहा अली के साथ काम किया, जैकलिन फर्नांडिस के साथ काम किया, फ्रीडा पिंटो के साथ काम किया।
तो मैम कैसा एक्सपीरियंस रहता है आपको बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ का, जब आप उनको एक मतलब कहते हैं ना कि दोबारा से रिक्रिएट करते हैं, उनका मेकअप करते हैं, तो वो उनकी तरफ से कैसा अप्रिसिएशन मिलता है आपको?
आ, सच बोलूँ ना तो वो काम ऐसा होता है जो आपके अंदर के एक ईगो को सेटिस्फाई करता है। पर जो एक आर्टिस्ट की भूख होती है ना, आर्टिस्ट की भूख और ईगो की भूख बहुत अलग अलग चीज़ें होती हैं। तो उसमें ये हो जाता है कि अच्छा मैंने जैकलिन फर्नांडिस का मेकअप किया, उसको पसंद आया, उसको खुशी हुई, सोहा का किया या फ्रीडा का किया या उसके बाद डायना हेडन का किया, महिमा चौधरी का किया, नगमा का किया, उन्हें खुशी हुई, उन्हें भी खुशी हुई, मुझे भी खुशी हुई। पर जो एक मेरे को पर्सनल खुशी एक ब्राइड का मेकअप करने पे मिलती है ना, क्योंकि वो लड़की बचपन से जब वो पैदा हुई ना, तब से आज हमारी जो इंडियन सोसाइटी, इंडियन कल्चर है, यहाँ पे ये चलता है कि लड़की बचपन से ही सपना देखना शुरू कर देती है कि एक दिन मेरी शादी होगी, सपनों का राजकुमार आएगा, मुझे वाइट घोड़े पे बिठा के ले जाएगा, you know उस तरह का सपना देखती है। तो जब एक लड़की का मैं ब्राइडल मेकअप करती हूँ और जब वो अपना फेस शीशे में देखती है मेकअप होने के बाद, और जो उसके फेस के ऊपर एक अंदर से कॉन्फिडेंस की चमक आती है कि हाँ आज मैं ऐसी लग रही हूँ कि हर कोई मुड़ मुड़ के देखेगा और मतलब मैं लग रही हूँ सपनों की राजकुमारी, तो मेरे को लगता है वो मेरी असली अर्निंग है।
This is your first love, bridal makeup.
Bridal makeup इसलिए क्योंकि वो किसी के सपने को सच करने का मौका होता है जो हम मेकअप आर्टिस्ट के हाथ में आता है। जब हम बॉलीवुड का मेकअप करते हैं तो वो तो शॉर्ट खत्म, फेस साफ। <laughs> आप फैशन शोज में हम मेकअप करते हैं, रैंप पे वॉक खत्म, फेस साफ, तो उसका कोई इमोशनल अटैचमेंट नहीं होता उस समय ना। जबकि मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को ये सिखाती हूँ, ये जो हमारा प्रोफेशन है, ये कोई ये नहीं कि आप किसी के फेस पे लिपस्टिक बिंदी लाइनर लगा रहे हो, आप उसके सपनों को सच कर रहे हो, जो भी उसका सपना है। तो उस इमोशन के साथ जब आप इस प्रोफेशन में जाओगे तो आपके करियर की स्काई इज द लिमिट, क्योंकि लोग आपके साथ पूरी जिंदगी जुड़े रहेंगे। हम 22 साल हो गए इस इंडस्ट्री में, अभी पीछे जनवरी में ही शादी थी, लड़की का मैंने मेकअप किया और ब्राइड बोली कि आंटी मेरा ना बचपन से ही सपना था कि मैं आपसे शा-, अपना शादी के दिन मेकअप कराऊं। मैंने कहा अच्छा जी, पहले कभी देखा है यहाँ का आपने मेकअप? कह रही हाँ मेरी मम्मी ने आपसे ही मेकअप कराया था।
Okay.
तो मैं हैरान हो गई कि उसकी मम्मी का बा-, मतलब 21 साल 22 साल पहले मैंने मेकअप किया ब्राइडल, और आज उसकी बेटी भी हमारे पास ब्राइडल मेकअप कराने आ रही है। तो ये हमने कमाया इस इंडस्ट्री में।
मतलब आपकी बातें सुन के मुझे लग रहा है मैं भी 16 इयर्स बैक जाना चाहूँगी कि वो टाइम पीरियड दोबारा आए और मेरा ब्राइडल मेकअप आपसे होता उस टाइम।
बिल्कुल बिल्कुल, अ, नहीं आप आज भी बन सकते हैं। आज हमारे पास इतने मौके हैं, हमारे स्टूडेंट्स जितने भी हैं, स्टूडेंट्स को हम मॉडलिंग का मौका भी देते हैं और मॉडल्स पे काम करने का मौका भी देते हैं। तो ये हमारे कुछ पीछे बच्चे खड़े हैं, तो आप ये नहीं कह सकते कि, अ, जो स्टूडेंट्स काम करते हैं या हमारे एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट काम करते हैं उनमें कुछ फ़र्क होता है। तो बहुत अच्छा काम किया हमारे यहाँ लुधियाना का पहला बैच जो स्टूडेंट्स का है, उन्होंने काम किया, बहुत अच्छा काम किया और अभी और भी बहुत कुछ सीखने का है उनके पास जो हम सिखा रहे हैं।
तो मैम जैसे आप दिल्ली से बिलोंग करते हैं, लंदन में भी आप जाते हैं, गुड़गांव में भी आपने बताया, तो लुधियाना में भी हम जैसे कहते हैं कि फैशन हब है, बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे फैशन कॉन्शियस हैं, अपनी ब्यूटी को लेके भी कॉन्शियस हैं। तो आपको क्या लगता है कि यहाँ के यूथ जो है स्पेशली वो मेकअप को लेके कितने अवेयर हैं इस टाइम आजकल के
See I would say Ludhiana का और Punjab का जो यूथ है they are very very highly conscious for the latest trends चाहे वो ड्रेसेस के लिए हो, चाहे फैशन के लिए हो, चाहे वो मेकअप के लिए हो इवन हेयर के लिए हेयर कट्स में कलर्स में they always follow the latest तो मुझे जब यहाँ पर स्टूडेंट्स को सिखाना होता है तो स्टूडेंट्स कहते हैं ना कि बिल्कुल रॉ नहीं है, उन्हें ऑलरेडी थोड़ी बहुत नॉलेज है। तो ऐसे स्टूडेंट्स को जब हम सिखाते हैं वो बहुत जल्दी पकड़ते हैं और वो अपने करियर के लिए कॉन्शियस भी होते हैं कि हमारे को ऑनलाइन या ऑफलाइन या कौन से फील्ड के अंदर, चाहे सैलून है, फ्रीलांसिंग है, स्टूडियो है या मुझे बॉलीवुड में जाना है, तो उनको कहीं ना कहीं क्लैरिटी होती है। जब बच्चे को अपने फोकस या विजन की क्लैरिटी है तो हमारे को सिर्फ उसको रास्ता दिखाना है, और जो हमारे लिए बहुत आसान काम हो जाता है। तो Punjab जब हमारे हमने दिल्ली से बाहर जाने की सोची, मुंबई में तो हम ऑलरेडी हैं, तो हमें सबसे पहले हमने यूपी नहीं सोचा, हिमाचल नहीं सोचा, हरियाणा नहीं सोचा, हमें सिर्फ Punjab दिखा। <laughs> क्योंकि Punjab के अंदर फैशन और कहते हैं ना ट्रेडिशन का जो कॉम्बिनेशन मिलता है वो यूनिक है कि यहाँ पर लोग अपनी धरती से भी जुड़े हुए हैं और फैशन को भी पूरी तरह से अडॉप्ट करते हैं। तो हमारे जो स्टूडेंट्स के साथ एक्सपीरियंस है that's very beautiful right now, बहुत अच्छा सीख रहे हैं और सच में आगे बढ़ना चाहते हैं। और जो हमने ये कोर्स बनाया है basically glorifying the world, this is a course जो हमें पता है Punjab के अंदर हर कोई चाहता है कि मैं फैशन में, ग्लैमर इंडस्ट्री में अपना खुद का इंडिपेंडेंट नाम बनाऊं, बच्चों का, यूथ का आज का सपना है, और जॉब गारंटी के साथ बनाऊं। तो उनको ये दोनों ही चीज़ें हम इस कोर्स में तीन महीने के अंदर प्रोवाइड कर रहे हैं। और हमने फीस जो है बहुत मिनिमम रखी है क्योंकि इस समय हमारे को ह्यूज डिमांड है इंडस्ट्री के अंदर, तो हम स्टूडेंट्स को क्रिएट करके आगे जॉब्स पे भेजना चाहते हैं ताकि उनका करियर आगे जाके सेट हो जाए।
मैम, जैसे आ, पहले का टाइम था, जो मेकअप ट्रेंड्स पहले चलते थे और आजकल के टाइम पे कुछ प्रीवियस ईयर से आपको कितना डिफरेंस फील होता है कि मेकअप फील्ड ने कितना ग्रो अप किया है?
मेकअप के फील्ड ने ये एक तो कॉस्मेटिक्स कंपनी ने बहुत ग्रो अप किया है, तो मैं अपने स्टूडेंट्स को और बाकी सब व्यूअर्स को भी जरूर कहना चाहूँगी कि ब्लाइंडली कॉस्मेटिक्स को फॉलो मत करें। हमारी इंडियन कंपनीज भी बहुत अच्छी हैं, इंटरनेशनल भी अच्छी हैं, पर आप ब्लाइंडली फॉलो नहीं करें कि जो चीज़ मार्केट में मैं ये कहूँगी कि आप किसी भी चीज़ को ट्राई करने से पहले अपना दिमाग और पॉकेट दोनों चेक करें।
But you would suggest?
<laughs> कई बार आपके बजट हिल जाते हैं आपकी एक कहते हैं ना एक गलत डिसीजन की वजह से, तो ज़रूरी नहीं कि जो बहुत महंगा है वही अच्छा है। कई बार रीजनेबल चीज़ भी अच्छी होती है, क्वालिटी अच्छी होती है, आपको इस्तेमाल करनी आनी चाहिए। नंबर एक, फैशन ट्रेंड के हिसाब से जो आप बात कर रहे हो तो काफ़ी सियाने बच्चे हैं, बहुत आ, कहते हैं लेडीज़ को भी आजकल ऑनलाइन नॉलेज बहुत ज़्यादा है, पर I always say online knowledge के साथ साथ आपको प्रैक्टिकल, थ्योरेटिकल हर तरह की नॉलेज होनी चाहिए, जो कि एक अच्छा प्रोफेशनल बनने के लिए ज़रूरी है।
What challenges you have faced during your professional line?
Professional line challenges ही हैं, आज भी चैलेंज ही है।
चैलेंज से चैलेंज एक कहते हैं ना लाइफ का पार्ट है। तो चाहे मैं अब बाईस साल हो गए, मेरे बच्चे दोनों अब कॉलेज में चले गए, पास आउट भी होने वाले हैं, तो अब शुरू से लेकर अब तक मैं हर रोज एक चैलेंज है। मैं तो वो गाना याद करती हूँ कि ज़िंदगी हर कदम एक नई जंग, जंग है, जीत जाएंगे हम तू अगर संग है, और वो तू कोई और नहीं खुद होता है। अगर आप अपने साथ में हैं, आपको अपने आप पे भरोसा है, आपको अपने सपनों पे भरोसा है, दुनिया की कोई चीज़ आपको रोक नहीं सकती है। आप हर जंग जी, जीत जाएंगे। तो अगर आप चैलेंजेस की बात करें, आज हम लुधियाना में खोला है तो यहाँ भी बहुत चैलेंजेस हैं। पार्किंग का चैलेंज है, <laughs> हमने फाउंटेन चौक पे खोला है सिविल लाइंस पे, तो यहाँ पर कार खड़ा करने का या स्कूटर खड़ा करने का स्टूडेंट्स के लिए चैलेंज है, तो हम इस पे काम कर रहे हैं। तो पर हमें ये है कि जिस बच्चे ने सीखना है ना, तो वो चैलेंज को पार कर ही लेगा। तो बहुत चैलेंज हमने इस रास्ते में देखे, but I would say that's a part of journey. आएगा, हर कोई तैयार रहे।
एक मेन चीज़ हम आपसे पूछना चाहते हैं कि आपको क्या लगता है अगर हम डेली बेसिस पे जो मेकअप कैरी करती हैं लेडीज़, आपको लगता है कहीं ना कहीं वो स्किन पे इफेक्ट करता है?
देखिए, जो आपकी स्किन होती है, जैसे कि आप कपड़े भी पहने ना, तो आपके कपड़ों पे भी रोज धूल मिट्टी आएगी, दाग लगेंगे। अगर आप उसको ठीक तरह से क्लीन करते रहते हैं, संभाल के रखते हैं, सही वॉशिंग पाउडर यूज़ करते हैं, तो उसकी लाइफ बनी रहती है। सिमिलरली आपकी स्किन के ऊपर जितना पोल्यूशन अफेक्ट कर रहा है ना, उतना तो मेकअप कभी कर ही नहीं सकता। तो आपका जो स्ट्रेस लेवल है, पोल्यूशन लेवल है, पसीना, धूल मिट्टी, इवन मैं तो कहती हूँ आप जैसे हम यहाँ बैठे हैं या गाड़ी में भी बैठे हो, जो एयर कंडीशन है, एयर कंडीशन जो आपकी स्किन के ऊपर बैड इफेक्ट लाती है, उस, उससे बड़ी, उससे बुरा इफेक्ट कोई और चीज़ कर ही नहीं सकती। Because
कहते हैं ना उन चीज़ों का कभी ध्यान जाता ही नहीं, किसी का अटेंशन जाता ही नहीं।
हाँ, मैं जरूर अपने, अगर आप पूछे कि टिप देना इस बारे में, तो मैं ये जरूर कहूँगी, एक तो अच्छी क्वालिटी का आप मेकअप प्रोडक्ट यूज़ करें, एक्सपायरी नहीं होना चाहिए। सेकेंडली, कोई भी मेकअप करने से पहले अपने स्किन पे एक प्रोटेक्शन बेस जरूर लगाएं। प्रोटेक्शन बेस चाहे आप एलोवेरा जेल का लगाएं, चाहे आप लैक्टोकैलामाइन का लगाएं, चाहे पिंक लोटस नाम से क्रीम आती है उसका लगाएं, उससे आपका फेस लैमिनेट हो जाता है, स्किन के ऊपर सील बन जाती है एक तरह की, और उसके बाद जब भी आप मेकअप करेंगे आपकी स्किन के ऊपर उसका जीरो परसेंट साइड इफेक्ट होता है। तो अच्छी क्वालिटी का मेकअप करें और, और रात को सोने से पहले ज़रूर उतार के सोएं। प्रॉब्लम यहाँ आती है जब आपने मेकअप कर लिया और बा-, बाद में उतारने में आलस दिखाया, तो आपके जो रोम छिद्र होते हैं, पोर्स होते हैं, बेसिकली वो क्लॉग हो जाते हैं, जिसकी वजह से स्किन के अंदर pimples, acne, white heads, black heads और पिगमेंटेशन आना शुरू हो जाता है। तो मेक श्योर आप अच्छी तरह से उसको क्लीन करके रात को फिर सोना, अ, सोने जा रहे हैं।
तो ma'am, do you have any collaboration और tie up with international brands?
Yes, in, on the national level we have tie up with Skill Development of India, जो कि प्रधानमंत्री जी का एक बहुत बड़ा योजना है। उसके दौरान हम जो स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेशन देते हैं इन आर कोर्सेज, वो आपको अगर आप गवर्नमेंट जॉब्स में अप्लाई करते हैं, जैसे कि हमारे स्टूडेंट इस समय नेशनल चैनल्स में लगे हुए हैं, डीडी मेट्रो पे, दिल्ली आज तक में, इन सब जगहों पे लगे हुए हैं, तो वहाँ पर आपको बहुत काम आते हैं वो नेशनल सर्टिफिकेशन। आप खुद का काम शुरू करना चाहते हैं तो आपको लोन्स मिलने में बहुत आसानी होती है, सब्सिडीज़ मिलती हैं, आपको जो जॉब्स मिलती हैं उसके अंदर ये सर्टिफिकेट आपका बहुत बड़ी प्रायोरिटी, प्रायोरिटी बनाता है। इंटरनेशनल लेवल पे जब आप बात करते हैं तो हमारा जो टाई अप है लॉरियल इंडिया के साथ है, लॉरियल के 88 कंट्रीज़ में जितने भी सेटअप्स हैं, चाहे वो अकेडमीज़ हैं, सलोन्स हैं, वहाँ पर वो हमारे स्टूडेंट्स जो लॉरियल ट्रेंड स्टूडेंट्स हैं उनको जो जॉब्स मिलती हैं वो बेसिक प्रायोरिटी बेसिस पे जॉब्स मिलती हैं। इसके अलावा आईएओ के साथ जो इंटरनेशनल एक्रेडिएशन ऑर्गेनाइजेशन है उनके साथ हमारा टाई अप है, जो कि आपको वीज़ा लगवाने में बहुत हेल्प करता है। अगर आपके पास ये सर्टिफिकेशन है तो आप किसी भी कंट्री का वीज़ा लगाते हैं या उस कंट्री के लिए वर्किंग लाइसेंस का अप्लाई करते हैं तो ये सर्टिफिकेशन आपको बहुत हेल्प करता है। तो अलग-अलग, अलग-अलग सपनों को पूरा करने के लिए, किसी का सपना है कि बाहर के देश में जाके अपना करियर सेट करना है, किसी का सपना है बॉलीवुड में जाना है, किसी का सपना है कि मुझे फैशन वर्ल्ड में जाना है या अपना खुद का सैलून खोलना है या फ्रीलांसिंग के अंदर अपना नाम बनाना है। तो जो आपका सपना है अकॉर्डिंगली हम आपका कोर्स क्रिएट करते हैं और गाइड करते हैं कि आपको आगे कैसे बढ़ना है। तो हमारे इस समय तक हमने जो स्टूडेंट्स अपने पिछले आठ साल के करियर में हमने अप्रॉक्सीमेटली पैंसठ सौ के करीब हमने स्टूडेंट्स का करियर क्रिएट किया है और सभी स्टूडेंट्स जो अभी तक का हमारा ग्राफ है वो है 92 percent satisfaction rate, which I would say is very high. 92 percent, मैं कई बार सोचती हूँ कि 8 परसेंट हमने कहाँ मिस कर दिया, पर मुझे लगता है कि 92 percent is a great satisfaction rate अगर हमारे स्टूडेंट्स इतना अच्छा नाम कमा रहे हैं तो। तो ये अभी तक हमारी अर्निंग है इस इंडस्ट्री के अंदर जो कि एजुकेशन बेस्ड है।
मैम लास्ट में हम चाहेंगे, जैसे आपने हमें एक बहुत अच्छा पॉइंट शेयर किया था कि मेकअप प्रोडक्ट्स आप हमेशा वो फॉलो करें जो आपकी पॉकेट भी अलाउ करती हो, तो पर्सनली अगर हम आपसे ये क्वेश्चन पूछे तो आप किस इंडियन ब्रांड को प्रमोट करना चाहेंगे या किसे आप अप्रिशिएट करना चाहेंगे जो इंडियन लेडीज़ अफोर्ड कर सकती हैं?
अगर आप मुझसे पूछते हैं मोदी केयर की जो ब्रांड्स होती हैं, I always like that because Indian products हैं और इंडियन स्किन को ध्यान में रखते हुए, इंडियन मौसम को, एनवायरनमेंट को ध्यान में रखते हुए वो क्वालिटी बनाते हैं, चाहे वो लिपस्टिक के कलर्स हों, चाहे वो जैसे कि उनकी नई रेंज आई है उसकी जो कलर बार भी आती है उनकी रेंज और कलर रेंज काफ़ी सारी आती है मोदी केयर के प्रोडक्ट्स की। Why I would say because वो अगर आप सपोज नियॉन कलर्स के लिपस्टिक यूज़ करते हैं, नियॉन कलर के नेल पेंट्स यूज़ करते हैं, जिनका नया अभी एक बेसिक लॉन्च हुआ है, तो अगर आप बहुत डल भी लग रही हैं उस दिन या बहुत ज़्यादा दुखी भी लग रही हैं, वो लिपस्टिक लगाते ही फेस पे चमक आ जाती है <laughs> क्योंकि उन्होंने इंडियन स्किन और इंडियन एनवायरनमेंट को देखते हुए वो कलर्स की रेंज लॉन्च करी है। तो अगर आप इंटरनेशनली पूछते हैं, Kylie, Huda, Bobbi Brown, MAC, these are what we teach our students. National level पे पूछते हैं तो Lakme, Revlon, Maybelline, Colour Bar, this is what we teach our students, because हमें लगता है हमारे स्टूडेंट्स को सारी मेकअप रेंज के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद जो आपकी रेंज में फिट होता है, ये सारे प्रोडक्ट्स हम अपने अकेडमी में खुद प्रोवाइड करते हैं, आपको कुछ खरीदना नहीं है, we will give you hands on practice. और बाद में आप उस जो, जो प्रोडक्ट आपको सबसे अच्छा लगा अकॉर्डिंगली रेंज में आपके आ रहा है, आप उसको जाइए खरीदिए, अपनी किट बनाइए और फ्रीलांसिंग शुरू कीजिए।
एट लास्ट मैम वही Please give some message to specially Ludhianvis. आप यहाँ लुधियाना में आए हैं, आप एक इतना अच्छा इनोवेटिव कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं, तो लुधियानवी से आप क्या अपील करना चाहेंगे या क्या एक अपनी तरफ से एक पर्सनल मैसेज देना चाहेंगे लुधियानवी?
सो, मेरे लिए Ludhiana is like my home town because मेरे इन लॉज यहाँ से हैं, मेरे बच्चों का जो होम ग्राउंड है वो लुधियाना से स्टार्ट होता है। And Ludhiana is like Kohinoor Heera of Punjab. तो हम यहाँ पर आए हैं और मुझे कोई शक ही नहीं है कि लुधियाना के लोग हमें बहुत प्यार करते हैं बिकॉज हम आपको बहुत प्यार करते हैं। तो अगर आपको लगता है कि इस इंडस्ट्री के अंदर आपको अपना करियर बनाना है, अपना, अपने बच्चों का या अपने जानकार का, तो please allow us to contribute to you and we really love you. Thank you.
Thank you so much ma'am for giving us your so sweet and precious and valuable time. तो आपने देखा, ये थे हमारे साथ renowned makeup artist Mrs Aashmeen Munjal, जिन्होंने हमसे शेयर किए कुछ ब्यूटी टिप्स और उन्होंने इंडियन ब्रांड मोदी केयर को भी अपनी तरफ से एक पर्सनली उन्होंने एडवाइस किया कि जो लोग इंटरनेशनल ब्रांड्स की की थ्रू जिनकी पॉकेट अलाउ नहीं करती, वो इस प्रोडक्ट्स की तरफ स्ट्रांगली फोकस कर सकते हैं। इन प्रोडक्ट्स को ईजिली वो मार्केट में अवेलेबल है, उनको ले सकते हैं, उनसे स्किन को भी कोई हार्म नहीं होगा। और उन, उन्होंने हमसे ये भी शेयर किया कि इतना मेकअप स्किन को हार्म नहीं करता जितना पॉल्यूशन हार्म करता है। तो होप्स होपफुली आप सबको बहुत मज़ा आया होगा। हमने भी शेयर किए उनसे कुछ wonderful moments and thank you once again ma'am. Cameraman Amandeep के साथ शिप्रा पसरीजा, टाइम्स पंजाब टीवी।